Hello friends, welcome to trending Pradesh. दोस्तों आज 4 अक्टूबर है। आज के लिए हम लोग Jharkhand current affairs के इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस स्टार्ट करते हैं और सितंबर महीने के जो भी क्वेश्चंस हैं उसको एक साथ एक वीडियो में बनाकर आपको एक या दो दिन के अंदर प्रोवाइड कर दिया जाएगा और जो लेक्चर होगा उसके अकॉर्डिंग पीडीएफ फाइल और क्विज भी telegram में उपलब्ध करा दिया जाएगा। ओके, चलिए पहला क्वेश्चन है, झारखंड प्रीमियर लीग 2020 की विजेता टीम कौन सी आ, कौन सी टीम रही है, विजेता कौन सी टीम रही है? ओके, ऑप्शंस क्या है? Bokaro Blasters, Ranchi Raiders, Dumka Daredevils, Singhbhum Strikers. तो आईपीएल की तर्ज पर ही ये जो है झारखंड प्रीमियर लीग 2020 कंडक्ट किया गया। झारखंड प्रीमियर लीग आईपीएल के बेस्ड पर ही बनाया गया है। ओके, तो इसका जो ऑप्शन ए है बोकारो ब्लास्टर्स, ये इसका सही आंसर है। ओके, इसके बारे में एक चीज़ और आप जान लीजिए, ये देखिए ये विजेता टीम के कैप्टन हैं। यहाँ पर जो इम्पोर्टेंट जानकारियाँ हैं, ये तो खैर मैच का दिया हुआ है ब्यौरा, उतना इम्पोर्टेंट नहीं है। जो इम्पोर्टेंट है वो यहाँ देखिए। देखिए झारखंड प्रीमियर लीग की शुरुआत 15 सितंबर से हुआ था। झारखंड प्रीमियर लीग का फाइनल मैच 2 अक्टूबर को JSCA international stadium complex Ranchi में खेला गया। झारखंड प्रीमियर लीग के सारे match JSCA stadium Ranchi के दो ग्राउंड्स में खेले गए और टोटल 33 मैच 33 मैच खेले गए। इसमें से कुल इन इनमें टोटल छः टीमों ने हिस्सा लिया था और ये टीम कौन कौन से थे? Dhanbad Dynamos, Bokaro Blasters, Ranchi Raiders, Dumka Daredevils, Singhbhum Strikers और जमशेदपुर जगलर्स। ओके, चलिए शुरुआत शुरुआती मैच रांची रेडर्स और सिंहभूम स्ट्राइकर्स के बीच खेला गया था। फाइनल मैच में आयुष को मैन ऑफ द मैच घोषित किया गया है। झारखंड प्रीमियर लीग में man of the series Ayush Bhardwaj रहे हैं और झारखंड प्रीमियर लीग का स्पॉन्सर कार्बन मोबाइल रहा। ओके, देखिए सेंट्रल एग्जामिनेशन के लिए तो बिल्कुल इंपॉर्टेंट नहीं है, लेकिन अगर झारखंड का एग्जाम है तो उसके लिए ये इंपॉर्टेंट हो जाता है। और इसी तरह के जब क्वेश्चंस आते हैं तो जो कैंडिडेट्स होते हैं वो बोलने लगते हैं कि किस तरह का क्वेश्चन पूछा गया है, समझ में नहीं आ रहा है, तो इम्पॉर्टेंट हो जाता है। जितने भी रीजनल गेम्स होते हैं, रीजनल इवेंट्स होते हैं, वो झारखंड मतलब स्टेट गवर्नमेंट एग्जामिनेशन के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट टॉपिक हो जाते हैं। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस रेल इंजन कारखाने ने स्वदेशी तकनीक से पहला तेजस रेल इंजन बनाया है? इंडिया का पहला Tejas rail engine, okay, first Tejas rail engine which is developed with Indian technology. कौन सा आ, कौन सा कारखाना है? देखिए ऑप्शंस क्या है, चेन्नई, विशाखापट्टनम, चितरंजन, ऑप्शन डी गोरखपुर। तो ऑप्शन सी जो है चितरंजन, ये इसका सही आंसर है। ओके, चलिए इसके बारे में जान लेते हैं, काफ़ी इंपॉर्टेंट है ये क्वेश्चन। देखिए ये बनाया हुआ देख लीजिए आप, 2 अक्टूबर को आ, इंडिया को समर्पित किया गया था। चितरंजन रेल इंजन कारखाने ने स्वदेशी तकनीक से पहला तेजस रेल इंजन बनाया है। इंजन 160 किलोमीटर प्रति घंटे की स्पीड से दौड़ेगा। पहली तेजस इंजन को 2 अक्टूबर को देश को समर्पित किया गया है। चितरंजन में बने तेजस इंजन की तकनीक पूरी तरह से देसी है। ओके, देसी, ये तलब देसी है। करीब 10,000 कर्मचारियों ने 180 दिन की मेहनत कर 112 इंजन बनाए हैं। इसमें से एक तेजस भी है। ठीक है, तो 112 इंजन है टोटल, उसमें से एक तेजस है। यह भारतीय रेल के इतिहास में पहला विद्युतीय रेल इंजन है जो स्पीड, मॉडल, डिजाइन, तकनीक, रंग रूप और क्षमता के हिसाब से नया और अद्वितीय है। रेल इंजन की खासियत यह है कि यह पहला push and pull system engine है, यानी एक पायलट इसे दोनों छोर से चला सकेगा। ओके, अत्याधुनिक एरोडायनामिक डिजाइन युक्त यह इंजन ध्वनि रहित, प्रदूषण मुक्त और इको फ्रेंडली है। इसे गति पकड़ने में केवल 30 सेकंड लगेंगे, जबकि दूसरे विद्युत इंजन को 40 से 45 सेकंड लगते हैं। यहाँ पर आप ये पिक्चर देखिए, ये जो कॉर्नर होता है ना, तो ये जितना नुकीला होता है, ठीक है, उतना ही ये इसका एरोडायनामिक्स अच्छा होता है। जैसे कि पहले क्या हुआ करता था कि इस तरह से स्क्वायर हुआ करता था, तो ये क्या होता है, एरोडायनामिक्स मतलब होता है क्या कि जो हवा काटने का जो क्षमता होता है स्पीड में, उसी को बोलते हैं। ठीक है, तो जितना ये नुकीला होगा उतना बढ़िया इसका एरोडायनामिक्स होगा। ओके, तो चलिए नेक्स्ट पॉइंट है, Tejas insulated gate bipolar transistor system से भी लेस है। यह खूबी इसे तेज गति देती है। इसमें दो इंजन है 6000 6000 हॉर्स पावर के। एक इंजन आगे खींचेगा और दूसरा धकेलेगा। ठीक है, चालक एक ही रहेगा, ध्यान देने वाली बात है, चालक एक ही रहेगा। अब चूंकि यहाँ पर चितरंजन की बात हुई है, हालांकि चितरंजन जो है ये आसनसोल में बिलोंग करता है, ठीक है, लेकिन इसका कुछ हिस्सा जामताड़ा में भी है। जी हाँ, कुछ हिस्सा जामताड़ा में भी है, लेकिन ऑफिशियली ये आसनसोल में बिलोंग करता है। तो चूंकि ये जामताड़ा से सटा हुआ है, कुछ हिस्सा जामताड़ा में भी है, तो यहाँ पर जामताड़ा के बारे में आप देख लीजिए, ये मैप है झारखंड का। देखिए, बहुत लोगों ने बोला था कि आप जब डिस्ट्रिक्ट के बारे में बताते हैं तो मैप शो किया कीजिए, तो जस्ट ये स्टार्टिंग है। आने वाले वीडियोस में जितने भी डिस्ट्रिक्ट के नाम लिए जाएंगे, मतलब कि जो भी डिस्ट्रिक्ट मेंशन किए जाएंगे क्वेश्चन में, सभी डिस्ट्रिक्ट का मैप यहाँ पर दिखाया जाएगा और उसके साथ मैप का जो सराउंडिंग है, जो भी चौहद्दी है, वो भी बताई जाएगी। मतलब ये है कि अगर आपने लगातार एक या दो महीना लेक्चर देखा तो अलग से आपको मैप के लिए प्रैक्टिस करना ही नहीं है, आप करंट अफेयर के लेक्चर में ही मैप को पूरी तरह से पढ़ लेंगे। ओके, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं ये जो जामताड़ा है ये वेस्ट बंगाल से सटा हुआ है, ठीक है, और यहीं पर चितरंजन है। तो जामताड़ा के बारे में आप थोड़ा सा जान लीजिए। जामताड़ा जो है, जामताड़ा जो है ये संथाल परगना डिवीज़न में ही आता है। ओके, और इसका अगर हम कॉन्स्टिट्यूएंसीज की बात करें लोकसभा और विधानसभा, तो लोकसभा कॉन्स्टिट्यूएंसीज जो है ये दुमका में आता है, ठीक है, मतलब कि ये दुमका के साथ शेयर करता है। ओके, और जो विधानसभा कॉन्स्टिट्यूएंसी है इसमें टोटल तीन है, ठीक है। टोटल जो एरिया है लगभग 1800 स्क्वायर किलोमीटर का है और उसके बाद इसकी जो लिटरेसी है वो sixty three, sixty three point seven three percent है और सेक्स रेशियो जो है वो नाइन फाइव नाइन है, ठीक है। तो अभी फ़िलहाल इतना ही जानिए, इतना सफिशेंट है। इसे धीरे धीरे और भी इम्प्रूव किया जाएगा, मतलब कि डिस्ट्रिक्ट का अगर नाम आया तो सबसे पहले आपको झारखंड का मैप दिखाया जाएगा, फिर डिस्ट्रिक्ट का मैप दिखाया जाएगा, उसके सराउंडिंग में जो स्टेट है या फिर डिस्ट्रिक्ट है उसके बारे में बताया जाएगा, ठीक है। तो ओवरऑल क्या है कि करंट अफेयर के लेक्चर के साथ साथ आपका जो स्टेटिक जीके है, जीएस है, वो भी धीरे धीरे कंप्लीट हो जाएगा, कुछ कुछ हिस्सा, खासकर मैप वाला जो हिस्सा है। तो इसीलिए मैं बोलता हूँ कि आपको जैसा लगता है वीडियो आप कमेंट के थ्रू फीडबैक अपना देते रहें। देखिए बहुत से लोग हैं, इनफैक्ट एक दो स्टूडेंट्स ने जो कमेंट किया है उसकी भी डिमांड पूरी की गई है, ठीक है। तो इसीलिए आपको बोला जाता है कि आपको जो इच्छा है आप कमेंट करके बताया कीजिए, क्योंकि जब तक आप कमेंट करेंगे नहीं हमें पता चलेगा नहीं। आपको पसंद आता है वीडियो आप लाइक किया कीजिए, कुछ कमेंट करके बताना आप कमेंट करके बताया कीजिए। और साथ ही साथ ये भी हम लोग आपसे रिक्वेस्ट करते हैं कि वीडियो अगर आप पसंद करते हैं, आपको अच्छा लगता है, तो अपने दोस्तों से इसे शेयर भी किया कीजिए, क्योंकि जितने ज़्यादा लोग हमसे जुड़ेंगे उतने ही ज़्यादा हम अच्छे अच्छे कंटेंट आप लोगों को प्रोवाइड कर पाएंगे, क्योंकि जितने ज़्यादा नंबर होंगे स्टूडेंट्स के उतना ही ज़्यादा हमारे लिए मोटिवेशन का ये काम करेगा। ओके, चलिए थर्ड क्वेश्चन है, नेशनल क्राइम रिकॉर्ड्स ब्यूरो की 2019 रिपोर्ट के अनुसार महिला घरेलू हिंसा में झारखंड पूरे देश में कौन सा स्थान है? अब देखिए यहाँ पर क्वेश्चन क्या है, क्वेश्चन है महिला घरेलू हिंसा, ओके, वीमेन डोमेस्टिक वायलेंस। तो इस रिपोर्ट में झारखंड का कौन सा स्थान है? अब इस क्वेश्चन में हम लोग इसके बारे में तो जानेंगे ही, साथ साथ इस रिपोर्ट में और भी क्या था उसके बारे में भी जानेंगे, ठीक है। तो क्वेश्चन एक है लेकिन डिटेल्स काफ़ी हैं। तो इस कैटेगरी में वीमेन डोमेस्टिक वायलेंस में झारखंड का तीसरा स्थान है।
झारखंड का तीसरा स्थान है। और चूंकि ये तीसरा स्थान है तो आप जानना चाहेंगे कि इसमें पहला और दूसरा कौन है, ठीक है। तो देखिए झारखंड तीसरे स्थान पर है, जबकि एमपी जो है ये पहले नंबर पर और केरला जो है ये दूसरे नंबर पर है। ओके, अगर किसी और कैटेगरी की बात की जाए, जैसे कि एनसीआरबी ने साल 2019 का अपराध का आंकड़ा भी जारी किया है, इसके मुताबिक फिरौती के लिए फिरौती के लिए अपहरण के मामले में झारखंड देश भर में अव्वल है, मतलब कि इसका पहला पोजीशन है, ठीक है। और 2019 में झारखंड में ऐसी पैंसठ घटनाएं हुई हैं, जबकि इस मामले में गुजरात चौंसठ घटनाओं के साथ दूसरे और असम चौवन घटनाओं के साथ तीसरे नंबर पर है, ठीक है। वहीं सांप्रदायिक हिंसा में झारखंड जो है पहला बिहार है और झारखंड बिहार के बाद दूसरे स्थान पर है, ठीक है। चलिए, वहीं एससी एसटी केस के मामले में झारखंड दूसरे पायदान पर है। यहाँ 533 ऐसे मामले दर्ज किए गए हैं। उत्तर प्रदेश दो हज़ार तीन सौ चौरानवे केस के साथ पहले और मध्य प्रदेश दो सौ इकहत्तर केस के साथ तीसरे नंबर पर हैं, ठीक है। तो ये डेटा तीन चार कैटेगरी में आपको प्रोवाइड कर दिया गया है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। झारखंड यहाँ पर ये नहीं होगा, झारखंड स्टेट आरोग्य सोसाइटी के द्वारा कैंप लगाकर किस आदिम जनजाति के लिए गोल्डन कार्ड बनवाया गया है? Okay, camps are being organised by Jharkhand state Arogya society for issuing of golden cards for primitive tribe named. कौन सी जाति के लिए? बिरजिया, बिरहोड़, परहिया, असुर। तो ऑप्शन बी जो है बिरहोड़, ये इसका सही आंसर है, ठीक है। देखिए प्राइवेट हॉस्पिटल में ये फ़ायदा ले सकें इसलिए ये कार्ड बनवाया गया है। मैं आपको बता रहा हूँ कि ये कार्ड होता क्या है, पहले थोड़ा सा आप ये जान लीजिए यहाँ पर कि खूंटी जिला के अड़की ब्लॉक में कैंप लगाकर बिरहोड़ों को बिरहोड़ों का गोल्डन कार्ड बनवाया गया। आदिम जनजाति परिवारों का गोल्डन कार्ड बनाने के लिए झारखंड स्टेट आरोग्य सोसाइटी के द्वारा कैंप लगाया गया था। गोल्डन कार्ड के अभाव में आदिम जनजाति के लोगों को इलाज कराने में बहुत परेशानी होती है। सरकारी अस्पतालों में तो उन्हें मुफ्त उपचार मिल जाता है, लेकिन प्राइवेट हॉस्पिटल में मुफ्त उपचार की सुविधा ये लोग नहीं उठा पाते हैं। इसलिए झारखंड स्टेट आरोग्य सोसाइटी के द्वारा कैंप लगाकर इनके लिए गोल्डन कार्ड बनवाया जा रहा है। ओके, चलिए अब यहाँ पर देखते हैं कि गोल्डन कार्ड की आखिर उपयोगिता क्या है। गोल्डन कार्ड बन जाने के बाद अब हर परिवार राज्य एवं देश के सभी सरकारी एवं सूचीबद्ध निजी अस्पतालों में भर्ती होकर पाँच लाख रुपए तक का निःशुल्क उपचार करा सकते हैं, ठीक है।
चलिए पांचों क्वेश्चन देखते हैं। हाल ही में, यहाँ जी लिखा हुआ है, कुछ ज़्यादा ही एरर मिल रहा है। हाल ही में झारखंड के किस शिक्षक के द्वारा 10 पुस्तकों का अनुवाद कुरमाली भाषा में, करमाली भाषा में किया गया है? ओके, इंग्लिश वाला देखिए, यहाँ पर स्कूल का नाम भी लिखा हुआ है, मिडिल स्कूल नामकुम रांची। यहाँ से ये टीचर बिलोंग करते हैं। Has translated ten books to Kurmali language. Okay, तो वो कौन से टीचर हैं? अजय ज्ञानी, अजय कुमार ज्ञानी, अजय कुमार अजय। इतना भी कंफ्यूजिंग ऑप्शंस नहीं मिलेगा, लेकिन जस्ट प्रैक्टिस करवाने के लिए क्वेश्चन को इतना कंफ्यूजिंग यहाँ डाला जाता है, सिमिलर क्वेश्चन, सिमिलर ऑप्शंस को यहाँ पर रखा जाता है ताकि आपका प्रैक्टिस अच्छे तरह से हो पाए। तो ऑप्शन बी जो है अजय कुमार ज्ञानी, ये इसका सही आंसर है। इसके बारे में थोड़ा सा और हम लोग जानते हैं। देखिए, नामकुम रांची स्थित मध्य विद्यालय के शिक्षक अजय कुमार ज्ञानी के द्वारा 10 पुस्तकों का अनुवाद कुरमाली भाषा में किया गया है। यह पुस्तक आंगनबाड़ी केंद्रों में बच्चों को पढ़ाने में सहायक होगी। इस पुस्तकों का उपयोग अगले शैक्षणिक सन से कुरमाली बोले जाने वाले क्षेत्रों में स्थित आंगनबाड़ी केंद्रों के बच्चों के पठन पाठन में किया जाएगा। ओके, रांची उपायुक्त के द्वारा उन्हें प्रशस्ति पत्र देकर सम्मानित भी किया गया है। चलिए छठा क्वेश्चन है, रांची स्थित गेतलसूद डैम में बन रहे 150 मेगावाट के फ्लोटिंग सोलर प्लांट के लिए कितने करोड़ रुपए का बजट आवंटित किया गया है? ऑप्शंस हैं 820, 825, 830 या फिर 835 करोड़। तो ऑप्शन बी जो है 825 करोड़, ये इसका सही आंसर है। इसके बारे में थोड़ा सा और जान लेते हैं। देखिए, रांची स्थित गेतलसूद डैम में बन रहे 150 मेगावाट के फ्लोटिंग सोलर प्लांट के लिए 825 करोड़ रुपए का बजट आवंटित किया गया है। इसके निर्माण के लिए आर्थिक मदद वर्ल्ड बैंक प्रदान करेगा। इस फ्लोटिंग सोलर प्लांट के निर्माण के लिए 2019 में झारखंड बिजली वितरण निगम लिमिटेड और solar energy corporation of India के बीच एमओयू हुआ था। ठीक है, लेकिन सोलर पावर प्लांट से उत्पादित बिजली को भेजने के लिए ग्रिड की व्यवस्था नहीं होने के कारण इसे शुरू नहीं किया जा सका था। अब सिकिदरी में ग्रिड के लिए जमीन आवंटित होने के बाद इस प्रोजेक्ट पर 18 महीनों के बाद फिर से शुरू किया जाएगा। तो ये आज के लिए छह इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस थे। आप, आपने ये ध्यान दिया होगा कि इसके एक्सप्लेनेशन को इस तरह से बनाया जाता है कि यदि आप आ, वीडियो को नहीं भी देख रहे हैं, जस्ट ईयरफोन आपने लगाया है, आप जस्ट सुन के सारे क्वेश्चन को सुन के एक्सप्लेनेशन समझ सकते हैं इजीली। ओके, तो इस तरह से इसे बनाया जाता है। और डेफिनेटली आपको जो पीडीएफ दिया जाता है वो आपको फ्यूचर में इन सबको रिकॉल करने में, रिवीजन करने में फ़ायदा करेगा। और हाँ, मैं फिर से आपको याद दिला दूं कि जो क्विज ऑर्गेनाइज किया जाता है शाम को telegram में, उसे अटेम्प्ट करना है, ये आपके लिए बनाया जाता है। चलिए, लास्ट लेक्चर का जो क्वेश्चन था, इनमें से झारखंड के किस व्यक्तित्व को राष्ट्रपति, राष्ट्रपति पुलिस पदक से सम्मानित किया गया है?
ये डबल लिखाया है, तो ऑप्शंस आपने ये देखा और इसका सही आंसर जो है हिमांशु शेखर झा, ये इसका सही आंसर है। ओके, इस बार बहुत लोगों ने कमेंट नहीं किया, आप कमेंट क्या कीजिए, गलत ही सही लेकिन कमेंट किया कीजिए, ठीक है, अपने आंसर को कमेंट के थ्रू बताया कीजिए। तो हिमांशु शेखर झा ये सही आंसर है। उन्हें स्वतंत्रता दिवस पर सम्मानित किया गया था। यह पुरस्कार उत्कृष्ट और चुनौतीपूर्ण कार्य और कर्तव्यनिष्ठा के लिए दिया गया है। हिमांशु वर्तमान में रेल मंत्रालय में सहायक सुरक्षा आयुक्त के पद पर हैं। इसके पूर्व वो वे भारतीय दूतावास मॉस्को और भारतीय उच्च आयोग में कार्यरत थे ब्रिटेन में। मॉस्को में अपने कार्यकाल के दौरान उन्होंने सुदूर 500 किलोमीटर बीहड़ जंगल स्थित मोर्दोविया जेल को जेल जो कि विदेशी कैदियों के लिए विख्यात है, वहां भारतीय कैदियों से मिलकर काउंसलर एक्सेस के तहत मदद पहुंचाई थी। ओके, चलिए आज के लिए आपका क्वेश्चन है, झालसा की कौन सी योजना के तहत जेल में बंद कैदियों के परिजन संपूर्ण सहायता पहुंचाने का काम किया जा रहा है? ठीक है, किस योजना के तहत जेल में जो बंद कैदियां हैं, कैदी हैं, उनके परिजन उनके परिजन को संपूर्ण सहायता पहुंचाया जा रहा है? क्वेश्चन आप समझ गए। According to which one of the plans carried by JHLSA, जिसे झालसा भी बोला जाता है, financial help is being given to the poor families of the prisoners. Options क्या हैं? निष्ठा, सेवा, कर्तव्य, जिम्मेदारी। तो आप अपने आंसर को कमेंट के थ्रू बताएं, गलत ही सही लेकिन आप हमेशा बताया करें, ठीक है। चलिए, अगर वीडियो आपको पसंद आए तो प्लीज़ इसे लाइक कर दें और अपने दोस्तों से अगर आप शेयर करते हैं तो हमें काफ़ी अच्छा लगेगा, और अपना फीडबैक कमेंट करके इसी तरह से आप हमेशा देते रहें। चलिए मिलते हैं झारखंड के अगले वीडियो में। धन्यवाद।